Hello Friends, स्वागत है आपका हमारी चैनल Maitree's Good Food में। आज की रेसिपी में हम बनाने वाले हैं peanut chaat. Peanut chaat बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है और peanut हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले उसकी सामग्री देख लेते हैं। मैंने आधा बाउल कच्ची mungfali ली है, एक बारीक कट की हुई प्याज, एक बारीक कट किया हुआ टमाटर, एक बारीक कट की हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, एक नींबू का रस, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और आधा ग्लास पानी ले लिया है। सबसे पहले हम एक प्रेशर कुकर ले लेंगे, उसके अंदर हम कच्ची mungfali डाल देंगे। उसके बाद इसमें आधा ग्लास पानी डाल देंगे। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक और आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर कर तीन विसल तक हम इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमारी mungfali बॉईल हो चुकी है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसका पानी हम इस तरह निकाल के इसे हम ठंडा होने के लिए एक प्लेट में रख देंगे। mungfali हमारी ठंडी हो तब तक हम इसे रखेंगे। अब एक बाउल के अंदर हम बारीक कट की हुई प्याज डाल देंगे। उसके बाद इसमें बारीक कट किया हुआ टमाटर डाल देंगे। अब उसमें बारीक कट की हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। याद रखें, टमाटर के बीज को हमें निकाल देना है। सारी सामग्री मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें आधा छोटी चम्मच चाट मसाला डाल देंगे और फिर से अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप थोड़ी सी लाल मिर्च भी इसके अंदर डाल सकते हैं। अब इसके अंदर हम एक बॉईल की हुई mungfali डाल देंगे। mungfali डालने के बाद फिर से अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। अगर आपको बॉईल की हुई mungfali पसंद नहीं तो आप mungfali को तेल में फ्राई भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए। अब नींबू के रस डालने के बाद अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, ये हमारी mungfali chaat बनके रेडी हो चुकी है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। लाजवाब और टेस्टी mungfali या peanut chaat बनके रेडी हो चुकी है। बच्चों को ये बहुत ही पसंद आता है। आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।